जब भी मैं पहाड़ों पे जाता हूँ तो मुझे अपनी एको सुनने में बड़ा मज़ा आता है। मैं चिल्लाता हूँ, यो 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 यो। और मुझे अपने ही साउंड दो तीन बार सुनाई देती है। इसी को हम एको बुलाते हैं। अब वैसे ही अगर मैं एक खाली रूम में जाऊँ, जहाँ पे कि कोई भी फर्नीचर नहीं हो, कोई भी कर्टन या कारपेट वगैरह नहीं हो, और वहाँ पे अगर हम चिल्लाएँ तो हमें कुछ ऐसी आवाज़ सुनाई देने वाली है। Testing testing one two three one two three अगर एक खाली रूम में बोलो तो कुछ ऐसी आवाज़ आने वाली है। अब देखो, ये मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं है, क्योंकि इसके कारण मैं किसी और की आवाज़ को क्लियरली नहीं समझ पाता हूँ। तो इसे हम बुलाते हैं रिवर्बरेशन और इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि एको और रिवर्बरेशन ये क्या चीज़ होती हैं, ये कैसे जनरेट होती हैं, और कैसे हम इनके इफ़ेक्ट को कम करें ताकि हम साउंड क्वालिटी को और इंप्रूव कर सकें। तो देखो, एको और रिवर्बरेशन का मेन कारण यह है ना कि साउंड ये रिफ्लेक्ट कर सकती है, साउंड कैन रिफ्लेक्ट. जैसे कि हमारे एग्जांपल में देख लो, अगर मैं पहाड़ पे खड़े होकर चिल्लाता हूँ यो, तो फिर मेरी साउंड वेव ये आगे जाएगी और एक ऑब्स्टिकल से टकराने वाली है। इस केस में ये ऑब्स्टिकल हो गया एक और पहाड़। अब देखो, जैसे कि लाइट या फिर वाटर वेव्स ये किसी ऑब्स्टिकल से टकराती हैं तो इनका थोड़ा सा हिस्सा ये रिफ्लेक्ट बैक करता है। ठीक वैसे ही यहाँ पे साउंड वेव ये जब दूसरे पहाड़ से टकराएगी ना तो इसका थोड़ा सा हिस्सा रिफ्लेक्ट बैक करने वाला है और मेरी तरफ़ आएगा, और फिर थोड़े समय बाद मुझे एक और यो सुनाई देने वाली है, और इसी को हम बोलते हैं एको। अब देखो, यही प्रोसेस कंटिन्यू होने वाला है और तुम्हें मल्टीपल एको सुनाई देने वाले हैं। लेकिन तुम्हें अंदाजा होगा कि जैसे साउंड ज्यादा डिस्टेंस कवर करती है वैसे ये कमजोर होती चली जाती है, यानी कि हर एक नई एको ये पिछली एको से कमजोर होने वाली है, ये थोड़ी सॉफ्ट होने वाली है। तो यानी कि तीन चार रिफ्लेक्शन के बाद यार तुम्हें एको सुनाई भी नहीं देगा। अब आओ इसी पूरे प्रोसेस को एक बार फिर से देखते हैं। यो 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 यो। अब तुम्हें यह तो समझ में आ गया होगा कि एको क्या चीज है, लेकिन तुम्हारे दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि राम, एक रूम में एको क्यों नहीं जनरेट होती है? एक रूम में जब हम चिल्लाएँगे तो फिर हमारी साउंड ये दीवार से रिफ्लेक्ट होकर वापस आनी चाहिए ना, तो फिर हमें एको सुनाई देगी, तो फिर ऐसा क्यों नहीं होता है? तो देखो, तुम्हारे सवाल बिल्कुल ही सही है। रूम में भी हमारी जो दीवार है ये साउंड को रिफ्लेक्ट करती है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस है यार। देखो, एक रूम में जो वॉल्स है ना ये बहुत ही पास पास हैं कंपेयर टू दी माउंटेन्स। तो यानी कि इस केस में क्या होगा कि साउंड बहुत ही जल्दी रिफ्लेक्ट होके आने वाली है तुम्हारे पास। तो यानी कि पहली साउंड सुनने के तुरंत बाद तुम्हें दूसरी साउंड, उसकी रिफ्लेक्टेड साउंड सुनाई देने वाली है। यानी कि इन दोनों साउंड के बीच का टाइम गैप ये बहुत ही कम होने वाला है। और यही चीज तुम्हारे दिमाग को कंफ्यूज कर देती है। तुम्हारा दिमाग ये नहीं बता पाता है कि पहली साउंड कब खत्म हुई और दूसरी साउंड कब चालू हुई। अब आओ इसी को अच्छे समझने के लिए एक डेमो देखते हैं।
तो यहाँ एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर में मैंने ओरिजिनल यो साउंड को डाल दिया है और इसी को मैं कॉपी करके मल्टीपल टाइम्स पेस्ट करने वाला हूँ एक टाइम गैप के साथ। तो देखो, जब मैं इसे प्ले करूँगा ना तो हमें सबसे पहले ओरिजिनल साउंड सुनाई देगी, फिर थोड़ी देर बाद पहली कॉपीड साउंड, पहली रिफ्लेक्शन, फिर थोड़ी देर बाद सेकंड रिफ्लेक्शन, फिर थर्ड और फिर फोर्थ। और यहाँ इस केस में मैंने दो साउंड के बीच का टाइम गैप इसे कुछ पॉइंट एट सेकेंड्स का रखा है। तो आओ उसे प्ले करके देखते हैं। यो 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 यो। तो यार ये तो बिल्कुल ही माउंटेन वाले केस की तरह हमें सुनाई दे रही थी। हम दो साउंड को क्लियरली अलग अलग सुन पा रहे थे, तो यानी कि मैं इसे एको बुलाने वाला हूं। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर दो साउंड के बीच में टाइम गैप कुछ पॉइंट एट सेकेंड का हो तो फिर हमारा ब्रेन उन दोनों को क्लियरली अलग अलग सुन सकता है। अब आओ टाइम गैप को थोड़ा और कम करते हैं। अब मैं टाइम गैप को और कम करने वाला हूं, पॉइंट फोर सेकेंड्स। आओ देखते हैं कि क्या हम अभी भी अलग अलग साउंड को क्लियरली सुन पा रहे हैं या नहीं। यो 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 यो। तो यार मैं तो अभी भी हर एक साउंड को क्लियरली सुन पा रहा हूं। आओ एक बार और सुनो। यो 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 यो। ओके, तो हम इसे भी एको बुलाने वाले हैं। और इसका मतलब ये हुआ कि अगर दो साउंड के बीच में पॉइंट फोर सेकेंड का भी टाइम गैप हो ना, तो भी हमारा ब्रेन उसे अलग अलग सुन सकता है। अब आओ टाइम गैप को थोड़ा और छोटा करते हैं। तो इस बार मैं टाइम गैप को पॉइंट जीरो सेवन सेकेंड छोटा करने वाला हूं। अब मैं तुम्हें थोड़ा जूम करके दिखाता हूं। ये देखो, टाइम गैप इस बार पॉइंट जीरो सेवन सेकेंड्स का है। अब आओ देखते हैं कि क्या इस बार हमें अलग अलग रिफ्लेक्शंस ये क्लियरली सुनाई दे पाते हैं या नहीं। यो! क्या तुम्हें हर एक रिफ्लेक्शन क्लियरली सुनाई दिया? एक बार और सुनो, आंखें बंद करना इस बार और क्लियरली सुनने की कोशिश करना। यो! यार मुझे तो अलग अलग रिफ्लेक्शंस क्लियरली नहीं सुनाई दी। मुझे तो पता ही नहीं चला कि एक साउंड कब खत्म हुई और दूसरी साउंड कब चालू हुई, और इसलिए हम इसे एको नहीं बुलाने वाले हैं। एक बार और सुन के देख लो। यो! तो यानी कि इस केस में जो रिफ्लेक्टेड साउंड है ना, वो ओरिजिनल साउंड के इफेक्ट को लंबा खींच रही है। इसे हम बोलते हैं परसिस्टेंस, परसिस्टेंस ऑफ साउंड, यानी कि साउंड ये गूंज रही है। तो हमारे दिमाग में, हमारे कानों में साउंड की इफेक्ट ये परसिस्ट कर रही है, ये गूंज रही है। और जब भी सक्सेसिव रिफ्लेक्शन के कारण आवाज परसिस्ट करती है या गूंजती है तो इसे हम reverberations बुलाते हैं। अब अगर तुम कुछ स्पेशल बिल्डिंग्स में जाओ, जैसे कि बीजापुर की गोल गुंबद या फिर कुछ गुफा वगैरह में, तो यहाँ पे साउंड बहुत ही स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट करती है। यहाँ साउंड केवल दो तीन बार ही नहीं बल्कि पचास साठ बार भी रिफ्लेक्ट कर सकती है, और इसके कारण तुम्हें एक बहुत ही स्ट्रांग reverberations सुनने को मिल सकता है। तो अगर साउंड पचास बार रिफ्लेक्ट करे तो reverberations कुछ ऐसा सुनाई देगा। सुनो, यो।
तो ठीक है, हमने ये देख लिया कि अगर तो सक्सेसिव रिफ्लेक्शन के बीच में टाइम गैप ज़्यादा हो तो उसे हम एको बुलाते हैं, और अगर टाइम गैप कम हो तो उसे हम reverberations बुलाते हैं। लेकिन तुम ये सोच रहे होगे कि यार एग्जैक्टली कितना टाइम गैप चाहिए एको और reverberations के लिए। तो फिर हमने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किया और हमें यह पता चला कि अगर दो रिफ्लेक्शन के बीच में टाइम गैप ये पॉइंट वन सेकेंड से ज़्यादा हो तो फिर हम उन दोनों रिफ्लेक्शंस को क्लियरली सुन पाएँगे और इसे हम एको बुलाते हैं। लेकिन अगर दो रिफ्लेक्शन के बीच में टाइम गैप ये पॉइंट वन सेकेंड से कम हो जाए तो फिर हमारा ब्रेन ये नहीं बता पाएगा कि एक रिफ्लेक्शन कब खत्म हुई और दूसरी कब स्टार्ट हुई, और इसे हम reverberations बुलाते हैं। और हाँ, अगर time gap exactly point one second हो जाए तो फिर कुछ भी हो सकता है, ये थोड़ा ग्रे एरिया है। अब एक आखिरी चीज, यार reverberations को कम कैसे किया जाए? क्योंकि देखो reverberations के कारण तुम दूसरों की बातों को क्लियरली नहीं सुन सकते हो। जैसे कि मान लो कि अगर तुम्हें एक रूम में स्पीच देना हो और उस रूम में reverberations बहुत ही ज़्यादा है, तो यानी कि लोग तुम्हारी बात को क्लियरली नहीं समझ पाएँगे, तो ये तो प्रॉब्लम है ना यार। तो देखो reverberations को कम करने के लिए तुम रूम में कुछ साउंड अब्जॉर्बिंग मटीरियल्स को रख सकते हो। देखो इससे होगा क्या ना कि ये मटीरियल्स तुम्हारी साउंड को अब्जॉर्ब कर लेंगे, तो साउंड अगर अब्जॉर्ब हो गई तो यानी कि कम साउंड रिफ्लेक्ट होने वाली है, और अगर कम साउंड रिफ्लेक्ट होगी तो यानी कि reverberations भी कम होने वाला है। तो साउंड अब्जॉर्बिंग मटेरियल के लिए कुछ तुम सोफा लगा सकते हो, या फिर खिड़की को खुला रख सकते हो, या फिर कारपेट वगैरह बिछा दो। इनफैक्ट अगर रूम में ज़्यादा लोग हैं ना तो वो भी साउंड को अब्जॉर्ब करने वाले हैं। ये सारी चीज़ें साउंड को अब्जॉर्ब करती हैं और reverberations को कम करती हैं। अब आप वीडियो को यहीं पे समराइज करते हैं। इस वीडियो में हमने देखा कि अगर ओरिजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेड साउंड के बीच का टाइम गैप ये पॉइंट वन सेकेंड से ज़्यादा का हो तो हमें एको सुनाई देती है, और अगर यही टाइम गैप ये पॉइंट वन सेकेंड से कम का हो जाए तो फिर हमारा ब्रेन ओरिजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेड साउंड के बीच में डिफरेंस को नहीं समझ पाएगा और हमें reverberations सुनाई देगी। और देखो ज़्यादा reverberations ये थोड़ी अनोइंग हो जाती है, तो इसे कम करने के लिए हम साउंड अब्जॉर्बिंग मटीरियल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं।